हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर सेवन, साथी हाथ बढ़ाना, जिसके कवि का नाम है साहिर लुधियानवी। आपने एक गाना सुना होगा, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। याद आया? किसने किसने सुना है? तो यह एक नया दौर मूवी में इस सॉन्ग को फिल्माया गया है और साहिर लुधियानवी के द्वारा लिखी गई एक कविता है, जिसे मूवी में गाने के तौर पर गाया गया है। आइए पढ़ना शुरू करें। साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। यहाँ पे कवि क्या कहते हैं कि सभी लोग जब एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, कोई भी मुश्किल से मुश्किल काम आसान हो जाता है, बड़े से बड़ा काम कम समय में उस काम को अच्छे से हम कर सकते हैं। तो क्या कहते हैं कवि? साथी हाथ बढ़ाना। तो चलो मित्रों, साथियों, सब लोग मिलकर हाथ बढ़ाते हैं। एक अकेला अगर थक जाएगा तो हम सभी लोग मिलकर उस बोझ को उठा लेंगे। साथी हाथ बढ़ाना, क्या कहते हैं? साथी चलो सब लोग मिलकर हाथ बढ़ाते हैं। आगे देखते हैं। हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीस झुकाया। फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें, हम चाहें तो चट्टानों में पैदा कर दे राहें, साथी हाथ बढ़ाना। क्या कहते हैं कवि? हम अपनी मेहनत के बल पर कौन कौन से काम कर सकते हैं, उसको इस काव्यांश में बताया गया है। तो हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, हम मेहनत करने वाले जब मिलकर एक साथ कदम बढ़ाते हैं तो क्या क्या हो जाता है। देखिए, सागर ने रास्ता छोड़ा, सागर अर्थात समुद्र भी अपना रास्ता बदल देता है। तो आपको याद होगा कि राम सेतु समुद्र पे बना हुआ था, तो सब लोग सोचते थे कि इस समुद्र पे सेतु या पुल कैसे बनेगा, लेकिन जब सभी ने मिलजुल कर एक साथ मिलकर काम किया तो वह काम आसान हो गया। तो हम अपनी मेहनत के बल पर सागर का या समुद्र का रास्ता भी अलग कर सकते हैं, मोड़ सकते हैं, समुद्र भी अपना रास्ता छोड़ सकता है।
पर्वत ने शीश झुकाया और पर्वत भी हम क्या करते हैं, हम पर्वत को भी पार कर देते हैं। शीश झुकाने का अर्थ है हम पर्वत को भी पार कर पाते हैं। आपने सुना होगा कि जब इतनी बड़ी ऊँची ऊँची पर्वत चोटियाँ माउंट एवरेस्ट पे हम चढ़ चुके हैं तो ये किसके बल पे हुआ है? मेहनत के बल पर ही हुआ है। तो क्या होता है, जब मेहनत वाले एक साथ मिलकर कदम उठाते हैं तो सागर भी अपना रास्ता छोड़ देता है और पर्वत भी सिर झुका लेता है, अर्थात हम पर्वत पर भी चढ़ सकते हैं। फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें। फौलादी अर्थात मजबूत, फौलाद पत्थर के समान। तो हमारे सीने कैसे हैं? पत्थर के समान मजबूत हैं। हमारी बाहें भी फौलाद के समान मजबूत हैं। हम चाहें तो चट्टानों में पैदा कर दें राहें। हम क्या कर सकते हैं? बड़े बड़े चट्टानों को तोड़कर उनके बीच से रास्ता बना सकते हैं। कई जगहों पे आपने देखा होगा कि जब हम सड़क पर जाते हैं तो दोनों ओर बड़े बड़े चट्टान या पहाड़ होते हैं, लेकिन बीच से रास्ता निकाला हुआ रहता है। तो यह रास्ता किसके द्वारा बनाया जाता है? हम मनुष्य के द्वारा ही बनाया जाता है। साथ ही हाथ बढ़ाना। कवि का क्या कहना है कि चलो साथी सब मिलजुल कर एक साथ काम करते हैं। आगे देखते हैं हम। मेहनत अपने लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना, कल गैरों की खातिर की आज अपनी खातिर करना। अपना दुख भी एक है, अपना सुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक, साथी हाथ बढ़ाना। क्या कहते हैं कवि? अब मेहनत से हम क्या क्या कर सकते हैं और हमें मेहनत से डरना नहीं चाहिए। तो इस बात को कवि इस काव्यांश में बता रहे हैं। मेहनत अपने लेख की रेखा, हम क्या कर सकते हैं? अपनी किस्मत की रेखा जो है मेहनत के बल पर बदल सकते हैं। मेहनत से क्या डरना, हमें मेहनत से डरना नहीं चाहिए। अगर हम चुपचाप बैठे रहें तो हमारे सामने रखा हुआ भोजन भी हमारे मुख में नहीं जाएगा। इसके लिए भी हमें मेहनत करनी पड़ती है, हाथ पैर चलाना पड़ता है। तो हम क्या कर सकते हैं? मेहनत के बल पर अपनी किस्मत को बदल सकते हैं। इसलिए हमें मेहनत से नहीं डरना चाहिए। कल गैरों की खातिर की, आज अपनी खातिर करना। कह रहे हैं कवि कि हमने कल दूसरों की खातिर मेहनत की है, आज हम अपनी खातिर मेहनत करेंगे।
अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक। हमारा दुख और सुख सब एक साथ है, अर्थात हम एक दूसरे के सुख दुख के हिस्सेदार हैं, भागीदार हैं। हम हमें एक साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। हमारा दुख भी एक जैसा है, हमारा सुख भी एक जैसा है। हम एक दूसरे के सुख दुख में एक साथ रहते हैं। मंजिल अप, अपनी मंजिल सच की मंजिल। हमारा मंजिल क्या है? तो हमारा गोल क्या है? सच। और अपना रास्ता भी क्या है? नेक, मतलब अच्छाई के काम को करते हुए, अच्छे कर्मों को, सदकर्मों को करते हुए हमें अपनी मंजिल को प्राप्त करना है। कवि कहते हैं साथी हाथ बढ़ाना। चलो साथी, सब लोग मिलकर हाथ बढ़ाते हैं। यहाँ आप ये चित्रों के माध्यम से देख पाते होंगे कि सब लोग एक साथ मिलजुल कर काम कर रहे हैं। अब आगे कवि क्या कहते हैं? एक से एक मिले कतरा तो बन जाता है दरिया, एक से एक मिले जर्रा बन जाता है सहरा, एक से एक मिले तो राई बन सकती है पर्वत, एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत, साथी हाथ बढ़ाना। क्या कर सकते हैं हम? जब एक साथ मिलजुल कर रहेंगे तो हम कौन कौन से काम कर सकते हैं? देखिए कि एक से एक मिले तो कतरा। कतरा का अर्थ है किसी चीज़ का छोटा सा हिस्सा। आप लोग सुनते होंगे कपड़े का कतरन, मतलब कपड़े का छोटा सा हिस्सा। वैसे ही किसी भी काम का छोटा भाग, किसी भी चीज़ का छोटा सा हिस्सा। तो जब एक एक हिस्सा, छोटा छोटा टुकड़ा मिलता है तो दरिया बन जाता है, ठीक है। तो अगर छोटी छोटी नालियाँ बहती हैं तो जाके तालाब में जमा होती हैं, तो वहाँ बहुत सारा पानी जमा हो जाता है। और कई तालाबों का पानी अगर हम खोल दें, कई नदियों का पानी अगर हम खोल दें, तो ये नदियों का पानी मिलके क्या बन जाता है? बहुत बड़ा समुद्र। तो वही बताया गया है कि छोटी छोटी चीज़ें मिलकर ही बड़ी चीज़ों का स्वरूप लेती हैं। एक से एक मिले जर्रा बन जाता है सेहरा। जर्रा का अर्थ है कण, छोटा छोटा कण। एक से एक एक छोटा छोटा कण मिलकर बहुत बड़ा पर्वत या पहाड़ बन सकता है, बहुत बड़ा हिस्सा किसी भी चीज़ का बन सकता है। छोटे छोटे कण को मिला के अगर हम रखें तो किसी भी चीज़ का हिस्सा, अगर छोटे छोटे खिलौने के टुकड़ों को जोड़ दें या फिर छोटे छोटे कपड़े के टुकड़ों को जोड़ दें तो बड़ी बड़ी चीज़ें बनाई जा सकती हैं। इसी प्रकार एक से एक मिले तो ज़र्रा, छोटा छोटा कण भी एक साथ मिलता है तो बड़ी चीज़ बन जाती है।
एक से एक मिले तो राई बन सकती है पर्वत। हाँ, आपने सुना होगा ना, राई, सरसों जिसे हम बोलते हैं, उसी का एक रूप है राई। तो छोटी छोटे राई के समान पत्थर मिलते हैं तो पर्वत बन जाते हैं। कई पत्थरों को मिल, मिलाकर क्या बनता है? पर्वत बनता है। तो एक से एक छोटे छोटे अगर राई के समान पर्वत भी मिल जाएँगे तो बहुत बड़ा, सॉरी, राई के समान पत्थर भी मिल जाएँगे तो बहुत बड़ा पर्वत का रूप ले सकते हैं। एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत। और अगर सभी आदमी, सभी इंसान, सभी मनुष्य एक दूसरे से मिलजुल कर रहते हैं तो हम अपनी किस्मत को अपने हिसाब से चला सकते हैं। साथी हाथ बढ़ाना, क्या कहते हैं? साथी एक दूसरे से मिलजुल कर रहना चाहिए, एक दूसरे के काम में हमें सहयोग करना चाहिए। ये थी साहिर लुधियानवी की कविता। साथी काव्य के माध्यम से कवि ने बताया है कि हम अगर मिलजुल कर एक साथ रहें, एक साथ काम करें तो कई मुश्किल काम को आसान कर सकते हैं।